Hello students, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे रासायनिक बंध की कि रासायनिक बंध क्या होते हैं, ये कितने तरह के होते हैं। रासायनिक बंध इम्पोर्टेंट टॉपिकों में से एक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले परिभाषा देख लेते हैं। यहाँ पर परिभाषा है, दो या अधिक परमाणु जिन बलों के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं उन बलों को ही रासायनिक बंध कहते हैं। मतलब ये कि दो परमाणु हैं, कोई भी दो परमाणु, जैसे कि हम यहाँ पर एक यौगिक ले लेते हैं, जैसे NaCl ले लेते हैं, सोडियम क्लोराइड। अब सोडियम क्लोराइड में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि एक सोडियम एक क्लोरीन से जुड़ा है। तो जब दो परमाणु आपस में जुड़े होते हैं, जिन बलों के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं, बीच में जो बल होते हैं उन बलों को ही हम रासायनिक बंध कहते हैं। तो रासायनिक बंध तीन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। रासायनिक बंध के तीन प्रकार होते हैं। पहला वैद्युत संयोजी बंध, जिसे हम आयनिक बंध भी कहते हैं, अंग्रेजी में इलेक्ट्रोवेलेंट। दूसरा सहसंयोजी बंध, जिसे हम कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। तीसरा उपसहसंयोजी बंध, जिसे हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी कहते हैं। तो हम इन बंधों की बात करेंगे हम एक एक करके। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लेते हैं वैद्युत संयोजी बंध। वैद्युत संयोजी बंध या आयनिक बंध या electrovalant bond. इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से जो बंध बनते हैं उन्हें वैद्युत संयोजी बंध कहते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉन, एक परमाणु इलेक्ट्रॉन दूसरे परमाणु को देता है, उससे इलेक्ट्रॉन लेता नहीं है, और दूसरा परमाणु इलेक्ट्रॉन लेता है, उसको देता नहीं है। अब ये बात थोड़ी कठिन है, तो यहाँ पर हम समझने के लिए एक उदाहरण लेते हैं। हम वो उदाहरण लेंगे जिनमें कि वैद्युत संयोजी बंध पाए जाते हैं, और सबसे इसका सरल उदाहरण है NaCl का। NaCl में अब हम यहाँ पर NaCl का कुछ पोस्टमार्टम करेंगे और NaCl में ये पता करेंगे कि किस तरह का बंध है, कि NaCl इसका पालन करता है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर NaCl में आपको दो परमाणु दो तत्व दिखाई दे रहे हैं, एक सोडियम और एक क्लोरीन। हम दोनों को अलग अलग करके लिख लेंगे। तो सोडियम को ये हमने अलग करके लिख लिया और नीचे क्लोरीन को हमने अलग करके लिख लिया। तो ये सोडियम क्लोरीन अलग अलग करके लिख, अब हम इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इनके सामने लिख देंगे। एक बार फिर से बता देता हूं कि यहाँ भी हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की जरूरत पड़ी है, तो आप समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इलेक्ट्रॉन विन्यास, अगर आपने इलेक्ट्रॉन विन्यास वाला वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पे लिंक आ रहा है, आप क्लिक करके जल्दी से देख लीजिए। तो यहाँ पर चलिए देखते हैं।
यहाँ पर सोडियम का इलेक्ट्रॉन विन्यास होगा 2 8 1 और उसके बाद क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन विन्यास होगा 2 8 7। अब ये है इनकी हिस्ट्री सोडियम की और क्लोरीन की। अब ध्यान कीजिए अष्टक नियम, पिछले वीडियो में मैंने बताया था आपको अष्टक नियम क्या होता है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं कि किसी भी परमाणु के बाहरी कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन होने की प्रवृत्ति को अष्टक नियम के अंतर्गत माना जाता है। अब इस दोनों, ये वही बात है बिल्कुल, ये दोनों आपस में जुड़ेंगे तो आप आपस में जुड़ेंगे तो दोनों ये बोलेंगे, जैसे कि सोडियम ये बोलेगा कि भाई देख मैं तेरे से जुड़ूंगा तो, लेकिन मेरी बाहरी कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन हो जाने चाहिए। उसी तरह क्लोरीन भी यही कहता है कि मैं तेरे से जुड़ूंगा तभी जुड़ूंगा जब मेरे बाहरी कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन हो जाने चाहिए। तो ये कैसे संभव होगा? तो यहां पर देखिए, यहां पर सोडियम एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देगा, सोडियम एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देगा और यहां पर क्लोरीन के 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। और जब ये इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देगा तो सोडियम के पास यहाँ बाहरी कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे। तो फिर दोनों की बाहरी कक्षाओं में 8-8 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। इसे बिंदु संरचना से समझ सकते हैं। यहाँ पर मैं बिंदु संरचना बना देता हूँ, यहाँ पर सोडियम की यहाँ पर बनाता हूँ। सोडियम बिंदु संरचना होती है कि बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉनों को यहाँ बिंदु के रूप में लिखा जाता है। तो सोडियम की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन है। तो हम एक इलेक्ट्रॉन यहाँ सोडियम का लिख देंगे, यहाँ बना देंगे और इसी के बगल में क्लोरीन की बिंदु स्ट्रक्चर बना देंगे, बिंदु संरचना Dot structure बोलते हैं इसे। तो क्लोरीन यहाँ हम क्लोरीन बना देंगे और क्लोरीन के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है? 7। तो सातों इलेक्ट्रॉनों को हम ऐसे, चलिए ये बिंदु है, ये डॉट है, तो इसे क्रॉस बना देंगे, क्रॉस क्रॉस। ये केवल अंतर करने के लिए है और कुछ नहीं है। अब इसके 8 इलेक्ट्रॉन, ये सोडियम अपना वाला ये वाला इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन को दे देता है। और जब मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि देने वाला हमेशा धनी होता है, तो सोडियम पर क्या आवेश आ जाएगा? सोडियम पर आवेश आ जाएगा Na1+, Na1+। और क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन लिया है तो क्लोरीन पर कौन सा आवेश आ जाएगा? Cl1-, Cl1-। तो ये जो बॉन्ड है, मतलब ये जो बल है, ये वैद्युत संयोजी बंध है, वैद्युत संयोजी बल है। तो NaCl में किस तरह का बंध बनता है? वैद्युत संयोजी बंध बनता है। वैद्युत संयोजी बंध की एक पहचान और होती है कि उसके एंड में धनायन और ऋणायन बनते हैं। जैसे कि इसके एंड में क्या बने हैं? धनायन और ऋणायन बनते हैं। तो यहाँ पर एक और उदाहरण हम देख सकते हैं इसका, कैल्शियम क्लोराइड CaCl2। अब यहां पर आपने एक बात नोट की कि सोडियम क्लोराइड में मैंने NaCl लिखा और कैल्शियम क्लोराइड में मैंने CaCl2 क्यों लिखा? तो ये बहुत ही, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। इसके लिए मैं अगला वीडियो मैं इसी के ऊपर बनाऊंगा, तो आप वीडियो देखते रहिए, जो भी वीडियो आपके पास आते हैं वो देखते रहिए। इस चीज को मैं क्लियर करूंगा कि इसमें 2 क्यों लगाया मैंने। तो यहाँ पर फिलहाल हम उसी टॉपिक पर आ जाते हैं। यहाँ पर देखिए सोडियम, यहाँ कैल्शियम क्लोराइड CaCl2 होता है। अब वही बात बिल्कुल हम कैल्शियम का इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखेंगे। एक कैल्शियम है, यहाँ पर है क्या, यहाँ पर एक कैल्शियम है, दो क्लोरीन है जो कि आपस में जुड़े हुए हैं, एक कैल्शियम दो क्लोरीन। तो यहाँ पर तीनों को हम लिख लेंगे, कैल्शियम, क्लोरीन और ये वाला दूसरा वाला क्लोरीन, क्योंकि दो क्लोरीन है तो मैंने दो बार लिख दिया है। अब कैल्शियम परमाणु क्रमांक होता है 20 और क्लोरीन परमाणु क्रमांक 17 है और इसका भी 17 है। इलेक्ट्रॉन विन्यास लिखेंगे 2 8 8 2 और इसका 2 8 7 और इसका 2 8 7। तो ये है इनके इलेक्ट्रॉन विन्यास। अब इन्हीं का हम Dot structure बनाएंगे, इधर बिंदु संरचना बनाएंगे। तो बिंदु संरचना हम सबसे पहले कैल्शियम की बना देते हैं। कैल्शियम के पास बिंदु संरचना बनाने के लिए हम केवल बाहरी कक्षा के इलेक्ट्रॉनों को लिखते हैं, इसको, इसको और इसको, केवल इन इलेक्ट्रॉनों को ही हम लिखेंगे Dot structure बनाने के लिए। तो कैल्शियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं? 2। तो कैल्शियम के पास चलिए क्रॉस बना देता हूँ, 2 इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन हम कहीं भी लिख सकते हैं। तो कैल्शियम के दोनों इलेक्ट्रॉनों को हमने लिख दिया। फिर क्लोरीन, क्लोरीन एक पहला वाला क्लोरीन, इसके कितने इलेक्ट्रॉन है? 7। तो चलिए हम 7 इलेक्ट्रॉन डॉट बना देते हैं, यहाँ पर 7 इलेक्ट्रॉन हो गए। और दूसरा क्लोरीन इधर बना देते हैं, क्लोरीन इसके भी 7, तो 7 इलेक्ट्रॉन इसके भी बना देते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं हम। तो ये हो गए 7 इलेक्ट्रॉन, 5 है, 6 7। चलिए यहाँ पर ये 7 इलेक्ट्रॉन, यहाँ भी 5 थे, 2 2 4 5 6 7, तो ये 7 7 इलेक्ट्रॉन क्लोरीन। अब वही अष्टक नियम वाली बात देखेंगे कि अष्टक नियम क्या होता है कि अष्टक नियम तीनों के 8 8 होने चाहिए, तीनों के 8 8 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, जब भी काम चलेगा। जब भी ये कैल्शियम क्लोरीन से जुड़ेगा तो देखिए क्लोरीन को कितना चाहिए, 1, इस क्लोरीन को भी कितना चाहिए, 1, और इसके पास 2 एक्स्ट्रा है, तो ये कैल्शियम एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा और एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, मतलब कि ये वाला इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा और ये इस वाले इलेक्ट्रॉन को इसको दे देगा। इससे इनसे कुछ लेगा नहीं, बल्कि अपने दोनों ही इलेक्ट्रॉन एक इसको दे देगा एक इसको दे देगा। तो ये क्या हुआ, ये कैल्शियम क्या हुआ, धनी हुआ। तो कैल्शियम पर कौन सा आवेश आना चाहिए, फिर धन आवेश आना चाहिए। तो यहां लिख देंगे कैल्शियम पर कौन सा आवेश आएगा, Ca2+। अब क्लोरीन, इस क्लोरीन ने कितने इलेक्ट्रॉन लिए, 1, तो इस क्लोरीन के पास कितना इलेक्ट्रॉन, कितना आवेश आएगा, 1-। और इस क्लोरीन ने कितने इलेक्ट्रॉन लिए, 1, तो इस क्लोरीन के पास 1-। तो ये एंड में क्या बने हैं, आयन बने हैं। तो इसका मतलब ये हुआ इसमें कौन सा बंध होगा, वैद्युत संयोजी बंध होगा। तो ये है उदाहरण कैल्शियम क्लोराइड का। तो यहाँ पर हमने दो उदाहरण वैद्युत संयोजी बंध के देखे कि वैद्युत संयोजी बंध कैसे बनते हैं, वैद्युत संयोजी बंध में होता क्या है। वैद्युत संयोजी बंध में इलेक्ट्रॉन या तो दिए जाते हैं या लिए जाते हैं, मतलब देने वाला इलेक्ट्रॉन, देने वाला परमाणु कभी इलेक्ट्रॉन उससे लेता नहीं है और लेने वाला परमाणु कभी इलेक्ट्रॉन उसको देता नहीं है। तो यहाँ पर इसीलिए इसकी परिभाषा में कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से जो बंध बनते हैं उन्हें हम वैद्युत संयोजी बंध कहते हैं। इसे आयनिक बंध क्यों कहते हैं, क्योंकि एंड में क्या बनते हैं, आयन बनते हैं, धनायन और ऋणायन बनते हैं। इस वजह से इसको कौन सा बंध बोला जाता है, आयनिक बंध भी बोला जाता है। तो इसके दो नाम है, वैद्युत संयोजी बंध और आयनिक बंध। तो ये था वैद्युत संयोजी बंध। I hope आपको समझ में आया होगा। तो वैद्युत संयोजी बंध के बाद अब सहसंयोजी बंध और उपसहसंयोजी बंध की बात हम अगले वीडियोस में करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि जो भी वीडियो डाला जाएगा उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।